Hello everyone, I am Anita and welcome to my channel. आज का हमारा टॉपिक है डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड्स, जिसे हम डब्ल्यू एच फैमिली भी कहते हैं। यूजुअली हम डब्ल्यू एच वर्ड्स क्वेश्चन पूछने के लिए यूज़ करते हैं और ये बहुत ही यूज़फुल वर्ड्स होते हैं क्योंकि इसके बिना हमारी कन्वर्सेशन आगे नहीं बढ़ सकती। आई I mean mean, जब भी हम बातें करते हैं और एक दूसरे से क्वेश्चन पूछते हैं तभी तो हमारी कन्वर्सेशन लंबी होती है, राइट? तो अगर आप सच में इंग्लिश में फ्लुएंट बनना चाहते हैं तो आपको क्वेश्चन पूछने ज़रूर आना चाहिए और डब्ल्यू एच वर्ड्स हमें हेल्प करता है क्वेश्चन पूछने में। इसके यूज़ से हम आसानी से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड्स से रिलेटेड कुछ वर्ड्स सीखेंगे। तो हमारा फर्स्ट डब्ल्यू एच वर्ड है व्हाट. जनरली हम व्हाट का यूज़ इंफॉर्मेशन जानने के लिए करते हैं, जैसे वह क्या पढ़ता है, व्हाट डज ही रीड. तो यहाँ पे हमें उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना है कि वह क्या पढ़ता है, इसलिए व्हाट का यूज़ किया। तो व्हाट जो कि डब्ल्यू एच वर्ड है, डज हेल्पिंग वर्ब है, ही एक सब्जेक्ट है और रीड मेन वर्ब है। तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो? What do you think about me. तुम क्या करते हो? What do you do. तुम क्या करते थे? What did you do. तुम क्या करोगे? What will you do. उसने तुम्हें क्या बताया? What did he tell you. तुम क्या खाओगे? What will you eat. तुम उसके बारे में क्या जानते हो? What do you know about him. आप बाजार से मेरे लिए क्या लाओगे? What will you bring from market for me. वह दो घंटे से क्या कर रही थी? What had she been doing for two hours. तो ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है। तो इस टेंस में हेल्पिंग वर्ब हैड बीन का यूज़ करते हैं। तो हैड बीन एक साथ यूज़ नहीं होते, हैड बीन के बीच में सब्जेक्ट आता है। तो हमारा next W H question word है वाई। वाई का यूज़ हम रीजन जानने के सेंस में करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, उसे इतना गुस्सा क्यों आता है? Why does he get so angry. उसे इतना गुस्सा क्यों आया? Why did he get so angry. तुम यहाँ क्यों आए? Why did you come here. तुम इंग्लिश क्यों सीखते हो? Why do you learn English. तुमने खिड़की क्यों खोली? Why did you open the window. तुम पटना क्यों जाओगे? Why will you go to Patna. तो ये सारे वाई से रिलेटेड सेंटेंस थे।
नेक्स्ट हमारा डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड है वेयर। वेयर का यूज़ हम लोकेशन जानने के लिए यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, तुम कहाँ रहते हो? Where do you live. मेरा फ़ोन कहाँ है? Where is my phone. तुम कहाँ से आए हो? Where have you come from. कल आप कहाँ जाओगे? Where will you go tomorrow. यह रास्ता कहाँ जाता है? Where does this road go. तुम कहाँ से आ रहे हो? Where are you coming from. Next W H question word है how. How word W H से शुरू नहीं हुआ है, बट इस वर्ड में एच भी है, डब्ल्यू भी है, इसलिए ये वर्ड डब्ल्यू एच वर्ड्स के कैटेगरी में आता है। हाउ का यूज़ तरीके के बारे में पूछने के लिए किया जाता है, जैसे अगर कोई काम हुआ है तो कैसे हुआ है, या फिर किसी का हाल पूछने के लिए किया जाता है। सो बेसिकली हम कह सकते हैं कि कंडीशन या सिचुएशन जानने के लिए किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, आप कैसे हैं? How are you. आपके साथ सब कुछ कैसा चल रहा है? How is everything going with you. वह यहाँ कैसे आएगा? How will he come here. सब कुछ कैसा चल रहा है? How is everything going. आज का आपका दिन कैसा था? How was your day today. वह बाजार कैसे जाता है? How does he go to market. तो ये था हाउ का use. Next W H word है व्हेन. व्हेन का यूज़ जनरली टाइम पूछने के लिए किया जाता है, जैसे हम मुंबई कब जाएंगे? When will we go to Mumbai. आपका भाई वहाँ कब गया? When did your brother go there. तुम रोज़ सुबह कब उठते हो? When do you get up every morning. तुमने खाना कब खाया? When did you eat. तुमने उसकी मदद कब की? When did you help him. तो हमारा नेक्स्ट डब्ल्यू एच वर्ड है हुम। हुम का यूज़ लोगों के बारे में पूछने के लिए किया जाता है, जैसे कई लोग हैं उनमें से किसको के सेंस में यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, तुम किसे आमंत्रित करने जा रहे हो? Whom are you going to invite. तुम किसे बुला रहे हो? Whom are you calling.
तुम किससे बात करते हो? Whom do you talk? Next WH word है विच। विच का यूज़ हम चॉइस जानने के लिए यूज़ करते हैं। जैसे हमारे पास कोई चीज़ दो या दो से ज़्यादा है तो हम पूछते हैं which one will you take, कौन सा लोगे, या फिर which colour, which person, which place, means जहाँ ऑप्शन है वहाँ विच का यूज़ किया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपको कौन सा कलर पसंद है? Which colour do you like? गर्मी की छुट्टी के लिए कौन सी जगह अच्छी है? Which place is best for summer vacation? आपकी कलम कौन सी है? Which is your pen? कौन सा रंग अच्छा है, लाल या गुलाबी? Which colour is good, red और पिंक? आपको कौन सा मौसम सबसे ज़्यादा पसंद है? Which season do you like the most? Next who. Who का यूज़ किसी पर्सन के बारे में पूछने के लिए किया जाता है, जैसे तुम कौन हो? Who are you? Patna कौन जाएगा? Who will go to Patna? मेरी मदद कौन करेगा? Who will help me? तुम्हें कौन पढ़ाएगा? Who will teach you? तुम्हें कौन पढ़ाता है? Who teaches you? Next WH word है हुज, यानी किसका या जिसका। हुज वर्ड से हमें किसी भी चीज़ के ओनरशिप का पता चलता है कि वो किसका है। जैसे बाहर किसका कुत्ता भौंक रहा है? Whose dog is barking outside? किसका फ़ोन बज रहा है? Whose cell phone keeps ringing? यह घर किसका है? Whose house is this? यह कार किसकी है? Whose car is this? तो ये थे WH words related sentence. I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे की अपडेट्स आपको मिलती रहे। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep practicing.